Hello students, welcome back. I hope आप सब अच्छे होंगे और होपफुली आपने प्रीवियस जो भी सेशन थे वो सारे रिवाइज कर लिए। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि कमिंग सेशन में we will talk about what are the theories of international trade. तो स्टूडेंट सबसे पहले तो आप ये बात समझो, ये Theories of international trade का क्या मतलब है। देखो, आप ऑलरेडी bcom में हो, बहुत सारे सब्जेक्ट्स आपने पढ़े हैं। तो देखो, हर एक सब्जेक्ट में अलग-अलग जो उसके फिलोसोफर्स होते हैं, जो उसके रिसर्चर्स होते हैं, उसके साइंटिस्ट होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग अलग-अलग अपनी जो पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं वो लाइक अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताते हैं, है ना। आ, जैसे एग्जाम्पल याद करो, अगर आप ट्वेल्थ क्लास का बिजनेस स्टडीज याद करो तो उसमें आप मार्केटिंग फिलोसफीज पढ़ते थे, है ना। ऐसे ही अगर आप इकोनॉमिक्स याद करो तो इकोनॉमिक्स में आप प्रिंसिपल्स पढ़ते हो। सिमिलरली अकाउंटेंसी भी अपने कुछ प्रिंसिपल्स पे बेस्ड होती है। तो the main thing is that कि हर एक सब्जेक्ट ना जो उसके कंट्रीब्यूटर्स होते हैं उनके कुछ थ्योरीज पे, उनके कुछ रिसर्चेस के बेसिस पे जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन किया होता है उसके ऊपर चलता है। तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं that is theories of international trade. अब ये Theories of international trade का मतलब क्या है, इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, कैसे कैसे कंडक्ट किया जाता है, क्या बैरियर्स आ सकते हैं, क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, ये सब हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात करेंगे टेक्निकलिटीज की। अब ये तो बहुत सिंपल था समझना कि यहां से अपने, अपना जो ट्रेड है अपने देश से उठा करके किसी और देश के साथ कर लो तो ये इंटरनेशनल ट्रेड बन गया, जी बिल्कुल। लेकिन क्या-क्या वेज हो सकते हैं उसको कंडक्ट करने के, राइट, हमें क्या एक्सपोर्ट करना चाहिए, क्या इंपोर्ट करना चाहिए, तो ये सब चीजें हमें देखनी चाहिए और उन्हीं को लेकर के हमारे पास क्या है, Theories of international trade. ठीक है, तो देखो पहले इंट्रोडक्शन से पढ़ते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, Trade in economics occurs at the individual, regional and international levels. At the individual level, without trade, a person would be forced to be self-sufficient in everything one requires. वो कह रहे हैं कि अगर इकोनॉमिक्स में ट्रेड की बात करें तो इंडिविजुअल लेवल पे, रीजनल और इंटरनेशनल लेवल पे होता है, है ना। इंडिविजुअल लेवल पे अगर हम बात करें तो अगर आप ट्रेड नहीं करोगे तो do you really think कि आप सब चीजें खुद कर सकते हो, और करोगे तो कितना ज्यादा आपके ऊपर प्रेशर आएगा that everything you have to do on your own, right? A world where every individual is forced to produce all his requirements would be a world with an extremely low standard of living. क्यों, क्यों ऐसा होता है? अब आप एक बात देखो, आप हमारे यहाँ पे हमारे चैनल से अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट जो लेक्चर्स है उनकी वीडियोस लेते हो। अब स्टूडेंट्स एक बात समझ के देखो कि।
अगर एक ही टीचर को ये सारी वीडियोस बनानी होती है और लाइव लेक्चर्स कंडक्ट करने होते तो डू यू रियली थिंक क्या इस लेवल की एफिशिएंसी और इस लेवल की एक्सपर्टीज के साथ आपको चीजें एक्सप्लेन करवाई सकते, करवाई जा सकती थी? नॉट एट ऑल। तो इसका मतलब है जहां पे ऐसे केस में अगर कुछ भी आपको डिलीवर किया जाएगा तो वो बहुत लो स्टैंडर्ड्स का होगा, राइट? मतलब उसमें आपको इतना मजा नहीं आएगा पढ़ने में, समझने में, जानने में आपको इतना मजा नहीं आने वाला, राइट? आगे, But with trade, each individual can concentrate and produce those goods that one can produce relatively more easily as well as efficiently and exchange these for the goods that one has a problem producing. का मतलब क्या है कि हर कोई सब नहीं कर सकता, राइट? लेकिन कुछ तो कर सकता है। तो जिस चीज में तुम अच्छे हो वो तुम कर लो, जिस चीज में कोई और अच्छा है उसे वो करने दो, और तुम दोनों फिर बाद में एक्सचेंज कर लो। ये चीज पॉसिबल है क्योंकि every country has their own natural resources, जिसकी वजह से उनको किसी किसी चीज में स्पेशलाइजेशन मिल जाता है, राइट? जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था, अगर मिडिल ईस्ट कंट्रीज की बात करें स्टूडेंट, तो मिडिल ईस्ट कंट्री में क्रूड ऑयल बहुत है, राइट? तो क्रूड ऑयल होने की वजह से वहां पे क्या है, अबंडेंस है, तो वो उससे रिलेटेड चीजों को पूरे दुनिया में एक्सपोर्ट करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं, देन कि वो हर एक चीज को करने में लग जाएं, तो वो उनका वेस्टेज ऑफ टाइम और वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज दोनों चीजें हो जाएंगी, right? All this specialization will lead to an overall increase in the total amount of goods being produced, which when distributed will lead to an increase in the standard of living among individuals, right? वो कह रहे हैं अगर इसी स्पेशलाइजेशन को ध्यान में रखते हुए काम किया जाएगा तो होगा क्या कि जो टोटल क्वांटिटी गुड्स की प्रोड्यूस हो रही है, एक तो वो भी ज्यादा होगी, और जब क्वांटिटी ज्यादा प्रोड्यूस होगी तो डिस्ट्रीब्यूशन इजीली होगा, जिससे कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। जैसे कि आप लेक्चर्स देख रहे हो, हर टीचर अपनी स्पेशलाइजेशन एक्सपर्टीज के अकॉर्डिंग वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इससे फायदा क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन करना आसान है, टाइमली वीडियोस को बनाना आसान पड़ जाएगा, और सबसे इंपॉर्टेंटली जब टाइमली वीडियोस बन जाएंगी तो आप तक पहुंचानी आसान है और आपको मजा भी आएगा, क्योंकि जब टीचर्स एफिशिएंट होंगे अपने काम में तो उनके एग्जाम्पल्स, उनके टीचिंग मेथड्स, उनके जो भी आ, मतलब जो भी उन्होंने अपना लाइक लर्निंग प्रोसेस में गेन किया होगा तो वो बताना ज्यादा आसान पड़ेगा, राइट? ठीक है, तो होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि इस चैप्टर में हमें समझना क्या है। ओके, अब मैं आपसे बात करूंगा कि इन डिटेल क्या क्या चीजें हैं जो इस चैप्टर में हमें पढ़नी है। तो पहले एक ब्रीफ आइडिया ले लो, थ्योरीज इंटरनेशनल ट्रेड की है कौन कौन सी। आज मार्कर लेना पड़ेगा, लाइट कलर, ये वाला कलर शायद दिखेगा, हाँ ये दिख रहा है। चलो तो मैं आपसे बात करता हूं कि कौन कौन सी थ्योरीज है जो इस चैप्टर में हम कवर अप करने वाले हैं। तो मेजर कुछ थ्योरीज है और चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, क्वेश्चंस आते ही आते हैं, मान के चलो। तो सबसे पहली थ्योरी है जो हम कवर करेंगे, दैट इज mercantilism.
सबसे पहली थ्योरी मर्केंटिलिज्म। सो पहले हम पढ़ेंगे मर्केंटिलिज्म थ्योरी क्या है, फायदे नुकसान जो भी चीजें आगे की, है ना। फिर नेक्स्ट हमारे पास है एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी, लेकिन हमारे पास ये है, ओके। थर्ड स्टूडेंट हम पढ़ेंगे कंपैरेटिव एडवांटेज। होपफुली ये एब्सोल्यूट और कंपैरेटिव वर्ड कुछ कुछ तो आइडिया देंगे, पूरा नहीं देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ थोड़ा भी आइडिया लग जाता है तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ये स्टूडेंट कुछ आपका कंपैरेटिव से ही मिलता जुलता है, ठीक है। देन फिफ्थ हम पढ़ने वाले हैं नेशनल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। फिर स्टूडेंट्स हम पढ़ेंगे सिक्स हेक्सर ओहलिन, एंड लास्ट हम पढ़ेंगे students new trade. In between इनके बीच में एक आ, मतलब आप कह सकते हो कि एक मॉडल है which is Leontief paradox, which is one of the most important topics from your examination point of view, तो वो भी ऑफ कोर्स हम डिस्कस करेंगे। तो मेन जो है हमारे पास ये सात थ्योरीज हैं जो हमें इसमें डिस्कस करनी है। अगर मैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो absolute advantage theory, comparative advantage theory, Heckscher Ohlin theory, Leontief paradox, ये चार चीजें जो हैं वो बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस की हैं। मतलब ऐसा मैं ये नहीं कह रहा कि इन्हीं से पेपर आएगा, बट हाँ आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो इनसे जो पेपर आने की पॉसिबिलिटी होती है वो बहुत ज्यादा होती है देन बाकियों के। हम पढ़ेंगे सारी, बट मैंने वैसे आपको एक ओवरव्यू दिया है कि मेजरली क्या आता है। चलो तो वन बाय वन स्टूडेंट्स क्या करते हैं, थ्योरीज के ऊपर बढ़ते हैं और अलग अलग जो हमारे पास थ्योरीज है उनको पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। आ, ये जस्ट हमारे पास कुछ एक वो दे रखा है कि जो कंट्री जिस चीज में स्पेशलाइजेशन में है उस कंट्री को वही चीज प्रोड्यूस करनी चाहिए। अगर वो उसी चीज को प्रोड्यूस करेगी और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की उस केस में काम करेगी तो उसको ज्यादा बेनिफिट होगा। तो ये एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है जिसको हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। हम सीधा बात करते हैं अपने पास किसकी, Mercantilism theory की। अब बात करते हैं कि Mercantilism थ्योरी क्या है। देखो समझना तो बहुत ज्यादा आसान है आपको ये Mercantilism एक तो सबसे one of the oldest theories है, ठीक है। तो जितनी पुरानी थ्योरी होगी उतनी आसान, क्योंकि जितनी, जितना मैं टाइम में पीछे जाऊंगा कॉम्प्लेक्सिटीज उतनी कम है। मॉडर्न टाइम में टेक्नोलॉजी की वजह से चीजें आसान तो होती जाती हैं, लेकिन मॉडर्न टाइम में क्योंकि चीजें बहुत सारी हैं तो कॉम्प्लेक्सिटीज बहुत है। पहले के टाइम पे चीजें बहुत कम थी तो कॉम्प्लेक्सिटीज बहुत कम थी। तो Mercantilism थ्योरी जो है, पहले मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया देता हूं, then one like reading between the lines तो करनी ही पड़ेंगी। तो Mercantilism थ्योरी सिंपली एक बात कहती है कि भाई तुम हर चीज को बना पाने में सक्षम नहीं हो, ये प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल हो जाएगा कि तुम एफिशिएंटली और इतने अमाउंट में हर वो चीज बना लो जो तुम्हें रिक्वायर्ड है। मतलब मैं क्या कहना चाहता हूं कि Mercantilism थ्योरी आपसे क्या कहती है कि भाई तुम किसका काम करो, तुम सबसे मेन है, तुम इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर फायदा तुम्हें कब होगा, तुम सब तो बना नहीं सकते, तो जिस चीज को तुम बनाने में सबसे ज्यादा केपेबल हो उसको तुम बना लो, और उसके बाद तुम दूसरी किसी कंट्री के साथ उस चीज को ट्रेड कर लो जिस चीज में वो स्पेशलाइज्ड है। एग्जाम्पल लेके चलता हूं जस्ट समझाने के लिए, इन एग्जाम्पल्स को आपको लिखना नहीं है, बस कॉन्सेप्ट समझने के लिए आप इन एग्जाम्पल्स को यूज करो। आपको बहुत अच्छे से याद होगा जी ट्वेंटी का जो समिट था वो G twenty summit was held in India, right, India में हुआ था, वो भी कहां पे, न्यू दिल्ली में, राइट, ठीक है। इस समिट में बहुत सारी अच्छी बातें हुई थी, जिसमें से एक बात है जिसको हम फिलहाल शायद आगे भी एग्जाम्पल्स के लिए यूज करेंगे, जिसमें बात हुई थी कि दुबई से लेकर के राइट अंडर द सी, ठीक है, मुंबई तक क्या करेंगे भाई, एक मुंबई तक, दुबई से लेके मुंबई तक अंडर द सी एक तरीके से एक ट्रेन नेटवर्क को बनाया जाएगा। दो ऐसा नहीं है कि ये इसी टाइम बिल्कुल डिसाइड हुआ है, पहले से बात चल रही थी, ठीक है, और उसमें इसको बिल्कुल पूरी तरीके से अप्रूव कर दिया गया कि ऐसा होगा। अब ये जो ट्रेन नेटवर्क है ये टनल के थ्रू ही हो सकता है। स्टूडेंट्स इसमें ना तीन टनल्स बनाई जाएंगी, ठीक है, मेन जो है इसमें तीन टनल्स जो है उनके थ्रू ये काम किया जाएगा। अब ये तीन टनल्स के थ्रू काम कैसे होगा, जैसे मान लो ये टनल है, it will carry oil from Middle East portion to India, ठीक है, और एक जो मान लो टनल है वो तो ऑब्वियस सी बात है ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो मेट्रो है या जो भी ट्रेन सिस्टम है वो रन करेगा ही करेगा। और एक और जो टनल है स्टूडेंट, इसका काम क्या होगा, इसका काम होगा इंडिया से वाटर सप्लाई करना किसको, जो आपकी मिडल ईस्ट की कंट्रीज है उनको। तो अब आप एक बात समझ रहे हो, हमें पता है कि वो लोग किसमें बेस्ट है, वो क्रूड ऑयल में स्पेशलाइज्ड है क्योंकि उनके रिसोर्सेज कुछ इस तरीके से हैं। हमारे पास क्रूड ऑयल इतना नहीं है बट हमारे पास वाटर सफिशिएंट अमाउंट में है, तो हम वाटर की सप्लाई कर देंगे। तो that is called mercantilism theory, जिसमें तुम बेस्ट होते हो उस चीज को तुम प्रोड्यूस कर लो, जिसमें दूसरी कंट्री बेस्ट होती है उनको वो प्रोड्यूस करने दो, ठीक है। और एट दी एंड आकर के आप क्या कर सकते हो, अपना ट्रेड कर सकते हो, जिससे कि दो आपको अपनी और उन कंट्री की जो स्पेशलाइजेशन है उसका क्या मिल जाएगा, बेनिफिट। तो ये थी आपकी मर्केंटिलिज्म थ्योरी। मतलब आप कह सकते हो इंटरनेशनल ट्रेड की जितनी भी थ्योरीज आई उनमें से one of the oldest theory, almost seventeen eighteen century के पास जो थ्योरी आई थी वो ये थ्योरी आई। तो इसमें इनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या था कि भाई जितना ज्यादा हो सकता है ना ट्रेड करो, जितना ज्यादा हो सकता है दूसरे देशों के साथ ट्रेड करो और ट्रेड करके कोशिश करो। उस टाइम पे बुलियंस चला करते थे, गोल्ड के कॉइन बुलियंस वगैरह चला करते थे, तो जितना ज्यादा हो सकता है दूसरे देशों से जा करके गोल्ड कॉइन्स, बुलियंस और अदर प्रीशियस मेटल्स को इकट्ठा करो, जिससे कि क्या होगा, जिससे कि जितना ज्यादा तुम्हारे पास पैसा होगा उतना तुम्हारी कंट्री की आर्मी स्ट्रांग बनेगी, और जितना तुम्हारी कंट्री की आर्मी स्ट्रांग बनेगी उतने आप क्या बन जाओगे, पावरफुल बन जाओगे, ठीक है। और साथ ही साथ जब आपके देश में ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करके पैसा आएगा, ठीक है, तो आपकी कंट्री के अंदर परचेजिंग पावर लोगों की बढ़ जाएगी, ठीक है। और अगर परचेजिंग पावर आपकी कंट्री की बढ़ती है तो आपकी कंट्री बाकी कंट्री से आगे होगी। लेकिन स्टूडेंट मर्केंटिलिज्म थ्योरी में एक जो एक और जो एक और साइड थी वो ये थी, ये कहना चाहते थे मर्केंटिलिज्म के भाई पूरी तरीके से एक्सपोर्ट को प्रमोट करो, जितना ज्यादा हो सके एक्सपोर्ट को प्रमोट करो, लेकिन इंपोर्ट्स को इस थ्योरी के जो फॉलोअर्स थे, कंट्रीब्यूटर्स थे, रिस्ट्रिक्ट करना चाहते थे। वो कह रहे थे नहीं, कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा जिसमें तुम स्पेशलाइज्ड हो उसको एक्सपोर्ट करो, इंपोर्ट जो चीजें हैं उनको अवॉइड करो, ताकि आपके कंट्री का जो फॉरेक्स है मतलब बुलियंस है और जो गोल्ड कॉइन्स वगैरह है वो आपकी कंट्री में रह जाए। प्लस आप जो बाहर के देशों को सामान बेचोगे, सामान सप्लाई करोगे, उससे तुम्हारे को मोटा फायदा होगा। तो ये मर्केंटिलिज्म का जो पूरा का पूरा पॉइंट ऑफ व्यू था ये था, ठीक है। होपफुली देखो बहुत सिंपल सा आइडिया था, कुछ खास था नहीं इसके अंदर समझने वाला। तो अब जरा बात करते हैं क्या क्या है। देखो, no person in any economy is efficient enough to produce all the goods and services one requires. There are differences in capabilities and resource endowments both among individuals as well as across countries. वो कह रहे हैं कि देखो होता क्या है, कैपेबिलिटीज होती हैं चाहे इंडिविजुअल की ले लो चाहे कंट्रीज की, वो अलग होंगी होंगी जी बिल्कुल। आगे, The basis, like the, the like the case of individual trading in a country, okay, the basis of international trade are physical, are differences in physical, geographical, climatic conditions, soil, vegetation, economic development, wealth of the people, foreign investment, trade and financial education, etc. Such differences result in the gains or profits made from the exchange of goods. Okay, वही जो तुम्हारे अंदर डिफरेंसेस हैं उन्हीं को तुम ट्रेड करो और उन्हीं के ट्रेड से तुम्हें क्या मिलेगा, तुम्हें प्रॉफिट जो है वो मिल सकते हैं, right. The immediate cause of international trade is the existence of differences in the prices of goods and services between the countries, right? वो कह रहे हैं देखो इसका एक जो इमीडिएट जो इसका कॉज है वो किस चीज का है, वो है तुम्हारे पास की जो प्राइसेस का डिफरेंसेस है उसका। अगर मुझे पता है कि कोई, जैसे आपको, अब इसको भी आप रिलेट कर पाओगे, कैसे रिलेट कर पाओगे, ज्यादातर लोगों से देखना, अगर कोई बंदा कभी दुबई की तरफ ट्रैवल कर रहा होगा, ठीक है, या फिर यूएस से ट्रैवल कर रहा होगा, जिनको नॉलेज होगी वो, अगर आपका कोई फ्रेंड है, लेट्स से सपोज कोई भी आपका एक फ्रेंड है, वो या तो दुबई ट्रैवल कर रहा है या तो यूएस से ट्रैवल कर रहा है, एंड लेट्स से सपोज कि आप इंडिया में हैं, आप इमीडिएटली अपने फ्रेंड को बोलते हो, अगर आपको नॉलेज है कि भाई दुबई जा रहे हैं ना यार, प्लीज आईफोन ला दियो वहां से, क्योंकि सब जानते हैं दुबई में आईफोन सस्ता है। रीजन क्या है स्टूडेंट, वही नो टैक्स पॉलिसी कि दुबई के अंदर टैक्सेशन नहीं है, सिर्फ पांच परसेंट वैट है। बिकॉज ऑफ दैट आपको कोई भी प्रॉब्लम किसी भी तरह की नहीं होती, आपको आईफोन सस्ता मिल जाता है। प्लस दुबई पोर्ट है तो पहले सामान वहां पहुंचता है, फिर वहां से इंडिया तक ट्रैवल करता है, तो वो जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी इन्वॉल्व हो जाती है, तो उसकी वजह से आईफोन जो है दुबई में क्या मिलता है, सस्ता मिलता है। तो लोग उसे बोलेंगे भाई आईफोन ले आइयो। समटाइम लोग बोलते हैं भाई गोल्ड ले आना प्योरिटी की वजह से, और अगेन वही नो टैक्सेशन, परफ्यूम्स ले आना। सिमिलर अगर कोई यूएस ट्रैवल कर रहा है तो यही सेम शर्त आती है कि यार यूएस जा रहे हो, कनाडा जा रहे हो तो आईफोन ले आना, क्योंकि यूएस तो ऑब्वियस सी बात है वहीं का है, तो वहां तो और सस्ता मिलेगा। ये क्यों कर रहे हो आप? आपको आईफोन तो चाहिए, अब आपको पता है कि वहां सस्ता है, तो भाई जहां सस्ता है मैं वहां लूंगा ना, मैं क्यों अपना मनी किसी जगह पे ऑक्यूपाई करूं जब मुझे पता है कि कोई एक चीज मुझे फिफ्टी थाउजेंड की मिल सकती है, there is a possibility, then what is the need to spend one hundred thousand for that rupee, that, uh, particular commodity? That is the major basis, right? जो अभी हम पढ़ रहे हैं कि प्राइसेस का डिफरेंस। तो foreigners buy our goods when they find them cheaper than anywhere in the world. Similarly, we buy foreign goods when we find them cheaper. Price differences in turn arise due to differences in the demand or supply conditions or both. Incentive to trade ceases as soon as price equalization is achieved, right? One of the earliest theories of trade was mercantilism, which was prevalent during the 17th and 18th centuries in countries like England, Spain, France, Portugal, Netherlands. Basic idea.
Underlying this theory was that the only way for a nation to become rich and powerful was to export more than import, जो कि मैंने आपसे पहले ही कहा कि भाई तुम रिच और पावरफुल कैसे बनोगे जब तुम्हारा डिपेंडेंस जो है दुनिया पे कम होगा लेकिन तुम पे लोग ज्यादा डिपेंडेंट होंगे। आज देखो चाइना है, चाइना इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर कोई ना कोई दिक्कत करता ही रहता है टाइम टू टाइम। अब ये क्यों कर रहा है? क्योंकि उसका डोमिनेंस बहुत बढ़ गया है दुनिया में। अगर मैं कंज्यूमर गुड्स की बात करूं स्टूडेंट, तो कंज्यूमर गुड्स का जो पूरे वर्ल्ड की जो ग्लोबल सप्लाई है, ग्लोबल सप्लाई में कंज्यूमर गुड्स के मामले में चाइना से जो सप्लाई होती है it is somewhere around thirty, thirty और थर्टी समथिंग परसेंटेज। आप समझ रहे हो कि मतलब पूरे वर्ल्ड की सप्लाई का वन फोर्थ, अ, की करीबन करीबन जो सप्लाई है वो चाइना से हो रही है। इतना बड़ा डोमिनेंस, आप समझ रहे हैं। तो ये एक प्रो-, मतलब ये है कि अगर आप सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट कम है करेंगे, तो आप पावरफुल तो हो ही जाएंगे। वो कह रहे हैं कि देखो इसका दो मतलब एक्सपोर्ट सरप्लस लाने के दो इंसेंटिव है जो आप देख रहे हो। Export surplus would lead to greater inflow of bullion और precious metals into the nation. इसके दो फायदे होंगे जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। पहला फायदा क्या है कि it would, it would provide the nation with enough money to maintain large armies, जिससे कंट्री पावरफुल बन जाएगी। और नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है the inflow of bullion would increase the money supply and hence purchasing power. और इससे होगा क्या, इससे परचेजिंग पावर बढ़ जाएगा। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मर्केंटिलिज्म किस चीज को रिस्ट्रिक्ट करता है, देखो restricted trade not free trade was the order of the day. इसका मतलब क्या है कि जो इस तरीके के हैं वो क्या करेंगे, वो कहेंगे भैया एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करो। मर्केंटिलिज्म की थ्योरी कहती है एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करो लेकिन जो तुम्हारे इंपोर्ट्स हैं उनको रिस्ट्रिक्ट करो। If country A had to make an export surplus, country B its trading partner had to show a deficit. देखो मेरा एक्सपोर्ट सरप्लस तभी होगा जब उनका डेफिसिट होगा, क्योंकि मैं ज्यादा से ज्यादा उनसे एक्स-, अ, एक्सपोर्ट कर रहा हूं। अगर मैं किसी कंट्री को एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो उस केस में वो कंट्री तो इंपोर्ट ओरिएंटेड होगी ना, मैं अगर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हूं तो वो इंपोर्ट ओरिएंटेड हो गई, तो अगर मेरा एक्सपोर्ट सरप्लस है तो उनका ट्रेड डेफिसिट में चला जाएगा, राइट, ठीक है। Every country viewed imports with apprehension, depriving of its true source of richness. The precious metals having fixed supply at any particular point of time, thus no specific virtue could be attached to larger volume of trade and the trade had to be regulated or controlled, right? Mercantilist policy favoring only stimulation of exports was highly nationalist, biased heavily against the other country. Biased ही हो गया कि तुम कोशिश कर रहे हो कि तुम्हारा सारा सामान बिक जाए लेकिन सामने वाले के तुम किसी भी तरीके से सामान लेने के फेवर में नहीं हो, राइट। चलो ठीक है, तो देखो स्टूडेंट्स यही था हमारे पास पूरा का पूरा आइडिया किसके बारे में।
Mercantilism theory के बारे में। तो अगर मेजर टेक अवेज की बात करूं कि मर्केंटिलिज्म के क्या है, पहली चीज कि भाई तुम जिस चीज में स्पेशलाइज्ड हो, जिस चीज को बहुत सस्ते में बना सकते हो तुम बनाओ, क्योंकि अगर तुम्हारे गुड्स सस्ते बन रहे हैं तो पूरी दुनिया से लोग तुम्हारे से गुड्स खरीदने के लिए आएंगे, पहला फायदा। दूसरा, अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम्हारी कंट्री में हर तरीके के प्रीशियस मेटल्स आएंगे। उस टाइम पे मेटल्स चला करते थे करेंसी के तौर पे, तो मेटल्स आएंगे जिससे कि तुम बड़ी से बड़ी आर्मीज को कंट्रोल कर सकते हो, जैसा कि यूके उस टाइम पे इंग्लैंड किया करता था, और उसी पैसे से जो पैसा वो देशों से कमाता था उसी पैसे को वो यूज करता था जितनी भी वॉर वगैरह होती थी उन सब के लिए फायदा। थर्ड, तुम्हारी कंट्री प्रोस्पेरस हो जाएगी, क्योंकि तुम जब ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करके पैसा कमाओगे, तुम ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करके पैसा कमाओगे तो तुम्हारे पास अच्छा पैसा परचेजिंग पावर हो जाएगा, and then you will be a rich economy. लेकिन इसका एक ही आइडिया था कि भाई इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट करो, ऐसा नहीं करोगे कि तुम इंपोर्ट भी करे जा रहे हो एक्सपोर्ट नहीं, सिर्फ export promotion was the idea of mercantilism theory.